इस video में मैं आपको BSF के नोटिफिकेशन की शॉर्ट डिटेल्स बताऊंगा और आपको फॉर्म कैसे फिल करना है ये भी बताऊंगा। यहाँ पर बात करें BSF के फॉर्म की, अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर BSF में assistant sub inspector, head constable और कांस्टेबल ग्रुप सी की वैकेंसी निकली हुई है। इस video में मैं आपको नोटिफिकेशन की शॉर्ट डिटेल्स बताऊंगा। यहाँ पर बात करें इम्पोर्टेंट डेट की, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं एप्लीकेशन जो स्टार्ट हुआ था वो 15 नवंबर से हो गया था। लास्ट डेट जो इस फॉर्म को फिल करने की है वो है 29 दिसंबर। एग्ज़ाम फीस को पे करने की जो लास्ट डेट है वो भी 29 दिसंबर ही है। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो यहाँ पर अभी तक डेट नहीं बताई गई है, वो जल्दी आपको बता दी जाएगी। यहाँ पर बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, यहाँ पर जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कास्ट के लिए हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस रखी गई है। इसके अलावा SC, ST, ex serviceman और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए बिल्कुल जीरो फीस है, यानी बिल्कुल आप फ्री में फॉर्म भर सकते हैं। बात करें यहाँ पर एग्ज़ाम फ़ीस किस माध्यम से आप पे कर सकते हैं, उसके लिए आपको debit card, credit card, net banking के थ्रू आप ऑनलाइन ही अपना फ़ीस जमा करा सकते हैं। यहाँ पर बात करें BSF ग्रुप सी वैकेंसी 2021 में एज लिमिट की, तो यहाँ पर मिनिमम एज है वो 18 ईयर्स है और मैक्सिमम एज 25 ईयर्स है। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी अपनी कास्ट के अकॉर्डिंग मिलेगा, जो आप नोटिफिकेशन में जाके देख सकते हैं। यहाँ पर बात करें टोटल वैकेंसी की, वो 72 पोस्ट है। ये तीनों लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहाँ से जाके आप क्लिक कर सकते हैं। आपको फॉर्म फिल करना है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, और आपको सिलेबस डाउनलोड करना है तो आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर हमें अप्लाई online वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हम इस पेज पर रीडायरेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पर हमें इस पेज को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और अप्लाई online वाले या फिर अप्लाई here वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। यहाँ पर हमें कैंडिडेट का नाम, उसका मोबाइल नंबर और उसका ईमेल एड्रेस डालना है। उसके बाद हमें जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं आपको अपनी डिटेल्स डाल के और आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें ओटीपी एंटर कर देनी है। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद हमें सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो यूज़र नेम है वो हमारी ईमेल आईडी है और पासवर्ड ईमेल पर भेज दिया गया है। इसके बाद हम इसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पर हमें आइडेंटिटी टाइप वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर हम आधार कार्ड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हम आधार कार्ड के नंबर फिल कर देंगे। यहाँ पर आधार कार्ड के नंबर फिल करने के बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पर भी हमें अपनी कुछ डिटेल्स फिल कर लेना है। इसके बाद हमें कैटेगरी रिजर्वेशन वाले ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पर पहले हम रिलीजन अपना सेलेक्ट कर लेंगे।
और उसके बाद हमें कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर इसके बाद कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे, इन्हें भी हमें फिल कर देना है। इसके बाद हमें सब कैटेगरी रिजर्वेशन वाले ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पर हमसे कुछ ऑप्शंस फिल करने के लिए बोल रहा है, उन्हें हमें फिल कर देना है और उसके बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने एड्रेस डिटेल्स वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर जो हमारी पर्सनल डिटेल्स है वो सक्सेसफुली सेव हो चुकी हैं। अब हमें यहाँ पर अपना एड्रेस भी फिल कर देना है। यहाँ पर एड्रेस फिल करने के बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एड्रेस detail सेव सक्सेसफुली होने के बाद हमें यहाँ पर यहाँ पर हमें इस प्रकार का एक पेज दिखाई देगा। यहाँ पर हमें अपनी फिजिकल स्टैंडर्ड्स लिख देना है। यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड्स फिल करने के बाद ब्लैक लिस्ट और डिक्लेरेशन में हमें नो फिल कर देना है और उसके बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अदर detail सेव सक्सेसफुली होने के बाद हमें क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पर एंटर कर देनी है। यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल करने के बाद ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी क्वालिफिकेशन डिटेल्स ऐड सक्सेसफुली हो गई है। इसके बाद हमें एडिशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स ऐड कर देनी है, जैसे आईटीआई, क्योंकि आईटीआई बेस पे ही ये वैकेंसी निकली हुई है। और यहाँ पर यदि आपके आईटीआई का बोर्ड या यूनिवर्सिटी नहीं मिल रहा है, अदर्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारी आईटीआई की डिटेल्स भी यहाँ पर फिल हो गई है। इसके बाद हमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस में मैं यस वाला सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद हमारे पास कुछ डिटेल्स और आ जाएंगी, इनको भी मैं फिल कर देता हूँ। एक्सपीरियंस डिटेल्स फिल करने के बाद मैं यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूँगा। इसके बाद एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स सेव होने के बाद यहाँ पर हमें सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं। यहाँ पर मैं आपको डॉक्यूमेंट्स का साइज़ बता देता हूँ। यहाँ पर जो फ़ोटो का साइज़ रहेगा वो 30 के बी से 100 के बी के बीच में रहेगा। यहाँ पर जो सिग्नेचर का साइज़ रहेगा वो 20 के बी से 50 के बी के बीच में रहेगा। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट्स बचेंगे, आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, आपका मार्कशीट हो गया, उनका जो साइज़ है वो 30 के बी से 100 के बी के बीच में होगा। आपका जो फॉर्मेट जेपीजी हो सकता है, पीएनजी हो सकता है, पीडीएफ हो सकता है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर डिटेल सेव होने के बाद यहाँ पर एक पोस्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। मैं यहाँ पर कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर मैं हाई स्कूल सेलेक्ट कर लूँगा और टेक्निकल क्वालिफिकेशन में ITI certificate in electrician select कर लूँगा। इसके बाद एक्सपीरियंस वाले ऑप्शन में यस ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद यहाँ पर दोबारा से हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं।
यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद हमें सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने फॉर्म का प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ इसके बाद हमारे सामने फॉर्म का प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम अपनी सारी डिटेल्स चेक कर लेंगे। डिटेल्स चेक करने के बाद हम जिस भी लोकेशन से फॉर्म भर रहे हैं वो लोकेशन यहाँ पर प्लेस वाले ऑप्शन पर लिख देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर सेंटर चूज़ कर लेना है जहाँ पे भी हमें एग्ज़ाम देना है। तो मैं यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर पेमेंट कंप्लीट करना है। यहाँ पर मैं कार्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ पेमेंट के लिए और पे नाउ पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद I agree and पे पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर हमें कार्ड नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद एक्सपायरी वाली डेट यहाँ पर डाल देनी है। उसके बाद सीवीवी डाल के और पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें ओटीपी एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद हमें पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में कुछ टाइम ले सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थैंक यू लिखा हुआ है, एसएमएस आ गया है, यानी आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पर सबमिटेड है और पेमेंट स्टेटस यहाँ पर पेड है। दोस्तों, कुछ इसी प्रकार से आप भी अपना BSF का फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.